Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज Pacific University में मैंने Sunday का व्लॉग शूट किया है, फुल डे रूटीन। तो ये सुबह हो गई है और सुबह सुबह मैं उठ चुकी हूँ। ये है साढ़े आठ बजे का टाइम। अब चलो आप लोगों को बाहर का व्यू दिखा देती हूँ। तो ये बाहर का व्यू है। सुबह सुबह कोई नज़र नहीं आता, सब सोए हुए हैं क्योंकि आज Sunday है। तो Sunday को सब लोग रेस्ट करते हैं, मज़े से उठते हैं, लेट लेट ब्रेकफास्ट करते हैं। नौ बजे से दस बजे हमारा ब्रेकफास्ट का टाइम है। और ये मेरा रूम है जो पूरा का पूरा बिखरा पड़ा है क्योंकि पूरा वीक हम लोग साफ़ सफाई नहीं कर पाते हैं, तो Sunday को पूरा रूम साफ़ करते हैं। तो मैं फ़्रेश होकर के ये रेडी हो रही हूँ ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो हम लोग ब्रेकफास्ट करने जाते हैं तो सिंपल ऐसे ही चले जाते हैं, ज़्यादा कुछ रेडी वेडी नहीं होते हैं, जैसे नॉर्मल घर में रहते हैं वही रूटीन होता है हमारा हॉस्टल में भी। तो अब मैं रेडी होकर के मतलब जाऊंगी ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो मैं आपको वहाँ का दिखा दूँगी कि ब्रेकफास्ट में हमको आज क्या मिलने वाला है और हमने क्या खाया है। तो मैं रूम से निकल चुकी हूँ, अब नीचे जाएंगे। नीचे जा कर के फिर ये गेट है, बाहर का व्यू। ये है मैस वाला रास्ता। तो अब यहाँ से हम मैस की तरफ जाएंगे। तो हमको आज मॉर्निंग में प्याज की कचौरी, चाय और इमली की चटनी मिली है। तो इतना अच्छा नहीं था, पूरा जो कचौरी थी तेल तेल में कर दी थी। फिर हम हॉस्टल आए तो हमने देखा आंटी ने पूरे फ्लोर की साफ़ सफाई अच्छे से कर दी घिस घिस के। फिर मैंने आकर के अपने पौधों को पानी दिया ताकि ये अच्छे से ग्रीन रहें, हेल्दी रहें। जैसे कि हम लोगों को खाने की ज़रूरत है, ऐसे ही पौधों को पानी की ज़रूरत है। फिर हमने रूम की साफ़ सफाई की और ये हमारा पूरा रूम साफ़ सुथरा। फिर Sunday को पूरे वीक के कपड़े धोने होते हैं, तो मैंने पूरे कपड़े धोए अच्छे से रगड़ रगड़ के, दम लगा लगा के। फिर यहाँ पे मैंने सारे कपड़े सुखा दिए। मौसम अच्छा था। फिर मैं नहा कर के रेडी हो गई। रेडी होने के बाद थोड़ी देर मैंने रेस्ट किया था और ऐसे ही थोड़ा फ़ोन वोन चलाया। फ़ोन वोन चलाने के बाद में नहाने के बाद हमें हमेशा अपनी स्किन केयर करनी चाहिए। स्किन केयर में हमेशा moisturiser, body lotion, oiling, hair oiling सब कुछ करके रखना चाहिए ताकि हम लेट एज तक भी यंग और हेल्दी दिख सके, हम हमारी स्किन ग्लोइंग हो और बहुत ब्यूटीफुल लगे। तो ये सब कुछ रेडी वेडी होकर के अब मैं खाना खाने के लिए मैस की तरफ निकलूँगी। तो मैं बार बार मैस की रोड की वीडियो शूट करके आप लोगों को बोर नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए मैं उस मेस मैस वाले रास्ते को वापस से शूट नहीं करूँगी।
और फिर मैं डायरेक्ट ही मैस में जा कर के आपको वो दिखा दूँगी। तो रेडी होने के बाद मैं पूजा करती हूँ डेली, तो मैंने अपने भगवान की पूजा करी और फिर मैं रूम से निकली तो देखो बहुत सारे बच्चों ने कपड़े वपड़े धो दिए हैं, मेरी फ्रेंड नहाकर रेडी हो गई है। फिर हमने बाहर जाकर देखा तो मंकीज़ थे बाहर। फिर ये मैस है, तो मैस में संडे को बहुत कम बच्चे आते क्योंकि सबके हॉस्टल में तो बहुत अच्छा अच्छा खाना बनता है। हमारे भी बोलने में तो अच्छा बनता है पर टेस्ट में बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। इस पनीर को खाने के बाद आप लोग पनीर खाना ही भूल जाएंगे, ऐसा पनीर बनाते हैं, पर हम लोग फिर भी खुशी खुशी खा कर के खुश हो जाते हैं। फिर शाम को मैं और मेरी फ्रेंड हम दोनों निकले कुछ खाने के लिए, क्योंकि मैस का खाना तो बहुत ही गंदा था। तो हम दोनों जा रहे हैं बाहर, तो बाहर हमारे साथ देखो कौन-कौन जा रहा है, कुत्ते भी जा रहे हैं बेचारे। फिर हमको बाहर और कुत्ते मिले, फिर हम रास्ते पे आगे बढ़ते गए बढ़ते गए। फिर हम जाएंगे अब कुछ खाने के लिए। तो हमने शॉर्टकट लिया क्योंकि हाईवे पे बहुत सारा ट्रैफिक मिलता है, बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ चलती है। फिर यहाँ पर देखो कितने प्यारे प्यारे बच्चे गेम खेल रहे हैं, तो मुझे अपने बचपन की याद आ गई कि मैं भी इसी तरीके से खेला करती थी। फिर हम लोग और आगे चलते गए चलते गए चलते गए। फिर यहाँ से मुड़ेंगे तो सामने आपको जीबीएच हॉस्पिटल दिखाई देगा। तो हम लोग कहाँ जा रहे हैं आप लोग गैस कर कर बताना, जो कि उदयपुर के हैं। जीबीएच के इधर है एक नकोड़ा नगर नाम की जगह, तो हम वहाँ पर गए थे। fastfood के स्टॉल्स लगते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर सब कुछ बहुत ही सस्ता, रीज़नेबल और टेस्टी मिलता है खाने के लिए। तो हम वहाँ पर गए थे खाने। तो हमने वहाँ पर manchurian खाया, momos खाए। बहुत ज़्यादा मिर्च डाल दी थी आज तो अंकल ने, हम लोगों के तो मुंह से धुआं ही निकल गया खा कर के। ये वहाँ की सारी स्टॉल्स है। तो ये फिर हम वापस हॉस्टल की तरफ आ गए। ये हमारे हॉस्टल का गेट है। फिर ये अंदर घुसे I love Pacific. फिर हमने बास्केटबॉल ग्राउंड में देखा बहुत सारे बच्चे गेम खेल रहे थे। फिर ये रात का खाना, तो फिर क्या ही बताऊँ, तो हमको तो भूख थी नहीं, तो हमने थोड़े से चावल लिए और special में आज हमको आइसक्रीम दी थी। तो Sunday का हाल आप देख सकते हैं, मैस में कोई आना ही पसंद नहीं करता है। और ये रात का व्यू है। तो बच्चे सब घूमने गए थे, सब थक के सो गए, तो कोई था नहीं। फिर मैंने रूम पर आकर थोड़ी देर पढ़ाई की, क्योंकि हॉस्टल में कॉलेज में हम लोग रहते ही हुए, मेन चीज़ पढ़ाई होती है, तो हमें करते रहना चाहिए। थोड़ा टाइम पढ़ाई करने के बाद फिर रात हो गई, तो रात को फिर हम सो गए। तो मेरा व्लॉग भी यहाँ पर ख़त्म होता है। Thanks for watching, please like, subscribe and comment down below.